सभी किसान साथियों को जय किसान। साथियों, आज सुबह भाव अपडेट नहीं कर पाए क्योंकि अपने को आज एक ट्विटर ट्रेंड चलाना, ट्विटर ट्रेंड चलाना था सरसों को वायदा में शामिल करने के लिए, तो उसमें बिजी थे, तो सुबह वाली जो भाव वाली वीडियो थी वो नहीं डाल पाए थे आज। काफ़ी साथियों के फ़ोन आ रहे थे आज नरमे के बारे में, सरसों के बारे में, ग्वार के बारे में पूछने के लिए। सरसों में कोई बहुत बड़ी मंदी नहीं है आज साथियों, अभी तक ठीक भाव है सरसों का और उम्मीद है कि शाम तक कोई थोड़ा बहुत सुधार हो सकता है। बाकी आज सरसों में जो है मंदा तो नहीं है साथियों, अब तक कोई बड़ा मंदा नहीं है सरसों के अंदर, और शाम तक कोई अगर तेज़ी बनी तो आपको शाम वाली वीडियो के अंदर ज़रूर बता दिया जाएगा। ग्वार का रुख आज पॉजिटिव है, हर एक मंडी के अंदर लगभग पचास रुपये तेज़ है ग्वार आज, पचास से लेके सत्तर रुपये तेज़ है ग्वार आज। और उम्मीद करता हूँ कि शाम तक थोड़ा बहुत और ग्वार के अंदर सुधार हो सकता है। अब ग्वार थोड़ा बहुत जो है हिलने लगा है, थोड़ी बहुत हलचल करने लगा है ग्वार। उम्मीद है कि अब ग्वार के अंदर धीरे धीरे भाव बनने लगेंगे। समय लग सकता है लेकिन उम्मीद है एक कि भाव बन सकते हैं ग्वार के अंदर। बहुत बड़ी तेज़ी तो नहीं कहूँगा, लेकिन उम्मीद है कि इस, अब इसके अंदर जैसे पचास पचास सत्तर रुपये करके भाव के अंदर धीरे धीरे सुधार हो सकता है। बीच में कोई एक आध ब्रेक आ सकता है, बाकी ग्वार के अंदर थोड़ा बहुत जो है सुधार देखने को मिल सकता है। मूंगफली के अंदर कोई बड़ी तेज़ी नहीं है आज। हालांकि इस हफ्ते के शुरू में मैंने सोमवार को ही बोल दिया था कि इस हफ्ते के अंदर ज़्यादा जो है मूंगफली में तेज़ी मंदी नहीं रहेगी, और वही भाव जो रिटर्न हुए हैं जो सोमवार को थे वही लगभग भाव आज हैं। मूंग के अंदर भी बहुत बड़ी कोई तेज़ी दिखाई नहीं दे रही साथियों। सोयाबीन के अंदर भी आज बहुत बड़ी कोई तेज़ी नहीं है, सोया के अंदर भी भाव स्टेबल ही है, जो भाव कल थे लगभग लगभग वही भाव जो है सोयाबीन के अंदर हैं आज। बात करें नरमे की साथियों, तो नरमे के साथियों के लिए खुशखबरी है, नरमा सभी मंडियों में आज लगभग दस हज़ार रुपये बिका है। यानी कि कल से नरमा आप मान के चलिए सौ से लेके एक सौ तीस रुपये तेज है। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय मार्केट के अंदर भी नरमा तेज़ी की ओर है, लेकिन लोकल मंडियां जो हमारी हाजिर मंडियां हैं इनके अंदर भी नरमा आज तेज़ी में है, क्योंकि दस हज़ार से ऊपर को हम लोग तेज़ी बोल सकते हैं। दस हज़ार तक नरमा कई बार बिक गया तो दस हज़ार तक तो रिकवरी अपने कह सकते हैं कि रिकवरी हो रही है, लेकिन आज नरमा दस हज़ार पचास रुपये बिका है, दस हज़ार अस्सी रुपये भी कुछ मंडियों में बिका है, अनूपगढ़ में भी दस हज़ार बिक गया, हनुमानगढ़ में दस हज़ार बिक गया, और भी कुछ मंडियाँ हैं जिसके अंदर नरमा जो है दस हज़ार रुपये बिका है। तो नरमे के अंदर आज तेज़ी है साथियों, रुख पॉजिटिव है नरमे का, और खड़ बिनौला के अंदर भी ठीक तेज़ी है, बहुत बड़ी तेज़ी तो नहीं है लेकिन खड़ और बिनौला के अंदर भी जो है एक तेज़ी ठीक तेज़ी बनी हुई है। उम्मीद है कि आज शाम होते होते थोड़ा बहुत और सुधार हमें देखने को मिल जाए इसके अंदर, क्योंकि रुख पॉजिटिव है नरमे का। जो रुख है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी नरमे का रुख जो है आज पॉजिटिव ही देखने को मिला है। उम्मीद करते हैं कि सोमवार तक जो है और अच्छे भाव बने। जैसी भी जानकारी होगी तो शाम को आपको साथियों दीजिए दे दी जाएगी। तब तक के लिए किसान एकता जिंदाबाद।